एतिहासिग मैदान है और आज हम लोग खटे यां हुए हैं जब हम आज सब मिलकर के एक साथ खड़े हुए हैं तो इस मैदान से एलान होने जा रहा है कि हुक्मान जो दिल्ली में बैठे हैं वो अब जादे दिन रुखने वाले नहीं हैं आज हम लोग दिल्ली में आए हैं सुना है लोग दिल्ली वाले आज दिल्ली से बहार गए हैं यह समझ लेना हम सब लोग आने वाले हैं और दिल्ली से जो बहार गजा रहे हैं आज वो हमेशा हमेशा के लिए बहार जा रहे हैं यह लोग जो नारा देते हैं चार सो पार यह लोग जो नारा दे रहे हैं चार सो पार अगर आपके चार सो पार हो रहे थे तो आम आदमी पार्टी के नेता से आपको घबराट किस बात की हैं किस बात की घबराट हैं आपने अरविन केजीबा वाल मुख मंत्री को जेल बेज़ दिया मुकी मंत्री हेमन सुरन को जेल बेज़ दिया और मैं तो इस औतप्देश से आता हूं जिस औतप्देश के लोगों ने भारती जंता पार्टी को मौका दिया उनका स्वागत किया लेकिन याद रखें उत्त अप्रेस के लोग अगर स्वागत करते हैं तो समय आने पर धूम धाम से बिदाई भी करते हैं और जो आपने चुने हुए मुख्यमंत्रियों को जेल भेजा है न केवल भारत के लोग बलकि दुनिया के लोग भारती जंता पड़ी पर थू थू कर रहे हैं आपने चुने हुए लोगों को मुख्यमंत्रियों को जेल भेज दिया जिस लोगतंत्र में और जिस लोगतंत्र के लिए दुनिया में भारत का सम्मान होता था आज वहीं दुनिया में भारत की अगर सबसे ज़्यादा थू-थू किसी ने कराई है तो वो भारती जनता पार्टी के लोग हैं भारती जनता पार्टी कहती है कि वो दुनिया में सबसे बड़ी पार्टी है लेकिन इनके दस साल का कारकाल आप देखोगे तो ये भ्रहमांड की सबसे जूटी पार्टी है केबल दुनिया की नहीं भ्रहमांड की सबसे जूटी पार्टी है और जो लोग E.D. C.B.I. Income Tax को आगे कर रहे हूं उन्हें सत्ता में रहने के लिए सत्ता को बचाने के लिए अगर इन संसाओं को आगे कर रहे हैं तो ये चार सो पार नहीं चार सो हारने जा रहे हैं और जो देश के हालात हैं किसी कौने से देख लीजिए आप जो देश के हालात हैं वो भारती जन्ता पार्टी के साथ नहीं है अगर भारती जन्ता पार्टी हमारे गड़बंदन के नेताओं के बारे में जो बातें रख रही है आज तो देश जान गया है ADCVI से डरा करके इन्होंने सबसे ज़्यादा चंदा बसूलने का काम अगर किसी ने किया है तो भारती जंता पार्टी के लोगों ने किया है ये जो बसूला गया है चंदा इसको दबाने के लिए जो विपक्षी नेता है उन पे जूटे मुकदमे लगाय जा रहे है इस बार छुनाओ आने जा रहा है मैं आपसे अपील करना चाहता हूँ इन्हें हराओ इन्हें बापिस भेजो क्योंकि अगर देश बचाना है तो हमारे आपके बोट से बचेगा बोड से ही लोगतंत्र बचेगा बोड से ही समिधान बचेगा बोड से ही आरक्षण बचेगा और बोड से ही हमारे देश की आबादी के 90 परसेंट लोग जो पीडिये हैं उनको बचाने का काम होगा मुझे उमीद है कि आज जो राम लीला मेदान से संदेज जा रहा है ये देश के कोने कोने मर जाएगा